तो प्रेंट्स आज हम आपके लिए लेके आए हैं रॉयल एंड फीड क्लासिक 350 पर एंगुलर सिलेंसर के आवाज और यह सिलेंसर गुवर्मन नॉर्म्स के मताबिक लेगल है या नहीं तो चलिए शुरू करते हैं नहीं तो और यह सिलेंसर के लिए किसे अए हैं कि आपके लिए टावा सिलेंसर के लिए खाए हैं सब्सक्राइब टूपर बावाज जाए हैं अब हम आपको इसका डेसिबल मेटर से चेक करके दिखाएंगी कि सालेंसर लीगल है इकी इन लीगल है 80 डेसिबल से कम डेशो वाला सालेंसर लीगल है तो इस एप से आप सभी गाड़ियों का सालेंसर सांड चेक कर सकते हैं कि यह गाड़ी लीगल है यह इलीगल है और इस एप का मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्टिन में दे दूगा तो चलिए अब आप आप इसका देख सकते हैं 73.9 तो फ्रेंड्स यह से लेंसर लीगल है पूरी तरीके से क्योंकि इसका बेस एक्टी डेसिबल से नीचे है तो आज हम इसके कुछ स्पैसिफिकिशन के बारे में आपको और बताएंगे इस से लेंसर की यह फायदे हैं कि इससे आप इसको लगागे आप आफ रोडिंग कर सकते हैं और स्पोर्टी लुप देती है इससे बाइक आपको और पुरानी क्लासिक में यही वाला से लेंसर कंपनी फिटिड आता था और अब यह से लेंसर थोड़ी आवाज होने के कारण यह बंद हो चुका है बाकि रोइलेंट फिल्ड के शोरूम्स में और कुछ शॉपस में आपको यह से लेंसर एवलेबल हो सकता है इस से लेंसर का प्राइस 3500 रुपीज है यह से लेंसर बिल्कुल लीगल है पर आप इसको सिर्फ फिल्टर वाला से लेंसर ही लगाएं तो थैंक यू आज के लिए इतना है और प्रेंट्स हमारी वीडियो आज की आपको अच्छी लगे तो इसको लाइस सिर्स्क्राइब और शेयर कीजिए थैंक यू पर वाकिन मैं वीडियो